नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel Pramodam पर। आज सावन का पहला सोमवार है और हम आज आपको लेके चल रहे हैं एक बहुत ही प्राचीन Shiv Mandir जो Panvel में है। गाडेश्वर महादेव कहते हैं इनको। और Panvel से, Panvel स्टेशन या Panvel बस स्टैंड से लगभग 10-12 किलोमीटर की दूरी पे है। और ये एरिया इतना सुंदर है, बारिश के मौसम में इतना हरियाली है यहाँ पे। आप मेरे पीछे देख रहे हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए कितना सुंदर सड़कों का ये सुंदर सुंदर घाटियाँ, शायद ये prabalgad है। ये देखिए कितना सुंदर नज़ारा है, बादलों से ढकी हुई घाटियाँ और ये सड़क, इतना सुंदर हरियाली। और हम जा रहे हैं एक बहुत ही सुंदर Shiv Mandir का दर्शन करने जो गाड़ी नदी के तट पर स्थित है। वहाँ नदी, जंगल, झाड़, वन उपवन, इतना सुंदर नज़ारा है, वो अभी भी आप वीडियो में देख के समझ पा रहे होंगे। तो चलिए हमारे साथ और सावन के इस पहले सोमवार पर आप भी दर्शन करिए। मेरे साथ प्रभास हैं जो स्कूटी चला। हर हर महादेव।
हर हर महादेव।
तो चलते हैं और फिर मंदिर के पास जाकर आपसे मिलते हैं। कितना सुंदर नज़ारा है देखिए।
प्रकृति का थोड़ा थोड़ा ठंडा, थोड़ा थोड़ा धूप।
हाँ, ठंडा धूप, या नदी, हम लोग नजदीक आ गए हैं, देख रहे हैं नदी। देखिए हम पहुंच गए हैं गाडेश्वर महादेव।
कहाँ केओ भी केओ आयलो नहि छै नहि यौ। केओ कहाँ आयल छै? एक नंबर जगह छै बाबा के।
तो वह मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं। देखिए कितना सुंदर मंदिर है, ये एक हिडन जेम की तरह है। इतना शांत वातावरण और इतना प्राचीन शिवलिंग है यहाँ पे। प्रवेश करते ही पहले नंदी महाराज हैं, यहाँ पे गणेश भगवान का मूर्ति है और फिर इधर बजरंगबली है।
फिर ये है शिवा शिवलिंग। अब हम आपको दिखा रहे हैं कि मंदिर के बगल में ही एक बहुत ही प्राचीन शिवलिंग है। संभवतः इस मंदिर के निर्माण से पहले यही शिवलिंग रहा होगा।
मोबाइल कहाँ है?
ये कोई प्राचीन शिवलिंग है। यहाँ पे कई सारे पुराने मूर्ति भी हैं। देखिए ये है कोई गणेश भगवान का मूर्ति, ये कोई विष्णु भगवान का। तो अभी हमने दर्शन किया शिवलिंग का, हमने पूजा की और ये इतना सुंदर नज़ारा है यहाँ का कि पूछिए मत। अब देखिए मेरे चारों तरफ आपको ऐसा लगता है कि कहीं स्वर्ग में आ गए हैं, उस तरह का जगह है। मैं कैमरा फ्लिप करके दिखाता हूँ। ये देखिए इतना शांत और इतना सुंदर पर्यावरण वाला जंगल झाड़। और अभी जो आपको एक चीज़ दिखाऊंगा मैं, वो मतलब आप देख के खुश हो जाएंगे। एक बहता हुआ इतना सुंदर नदी, ये देखिए एक कलश है इतना बड़ा, और ये यहाँ पे बैठने का जगह है। ये मंदिर है जहाँ हमने दर्शन किया है। और फिर यहाँ पे सुंदर सुंदर फूल लगे हुए हैं, कुछ मैं आपको दिखाता हूँ। अड़हुल के फूल हैं और भी कुछ दूसरे दूसरे हैं, लेकिन सुंदर से फूल हैं। ये देखिए चारों तरफ फूल लगे हुए हैं सुंदर सुंदर, कितना सुंदर है और कितना शांत वातावरण है। और अब जो हम आपको लेके चल रहे हैं वो देख के आप भी खुश हो जाइएगा। चलिए चलिए नदी चलते हैं देखने। क्या सुंदर नज़ारा है ये देखिए, वाह। ओ thank you दादा, thank you. हाँ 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 हाँ, दिख रहा दिख रहा। यहाँ पे भी महादेव हैं और देखिए कितना सुंदर नज़ारा है। ये देखिए, ये भी कोई उसी समय का प्राचीन काल का ही शिवलिंग है और यहाँ पे भी पूजा पाठ होता है। और यहाँ देखिए क्या सुंदर नज़ारा, कितना सुंदर दृश्य है। इतना शांत जगह और इतना सुंदर मंदिर, इतना सुंदर दृश्य मैंने कहीं और नहीं देखा है अपने लाइफ में। मतलब होंगे लेकिन मैंने नहीं देखा है आज तक। चारों तरफ देखिए कितनी बड़ी बड़ी घाटियां हैं, शायद आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। ये देखिए घाटियां हैं चारों तरफ, पेड़ के वजह से नहीं दिख रहा है ना, तो यहाँ से चारों तरफ ही घाटियां हैं। और ये नदी है, शायद नदी में पानी अभी थोड़ा सा कम है लेकिन फिर भी ज़बरदस्त है। और ये देखिए, और यहाँ पर जहाँ हमने दर्शन किया वो खूबसूरत मंदिर।
चल रही।
चलो देखिए नदी का पानी बह रहा है। मतलब इतना करीब से शहर में रहते हुए कहाँ से देखने को मौका मिलता है, इतना बहता पानी। देखिए
आइए थोड़ा आगे जाइए, बहता पानी
देखिए क्या नज़ारे हैं, मतलब देख के मन गदगद हो जा रहा है। ऐसा लगता है कि कोई पवित्र नदी की अविरल धारा बह रही है। वैसे ये नदी बहुत ही पवित्र है, इसको गादी नदी कहते हैं, इसको गादी नदी कहते हैं।
वहाँ पे जाएंगे तो मजा आएगा।
और अभी हमने दर्शन किया महादेव का और अब आनंद ले रहे हैं इस प्रकृति के सुंदर दृश्य का, नदी का, वन उपवन का, जंगल का। कितना सुंदर नज़ारा है देखिए।
नल के सबटा बोरिंग तोरिंग के बंदोबस्त छै, गाछ सब लगेने छै। नदी के धारा आता देखिए, वो तो देखो इधर आइए, धारा दिखाते हैं, आइए
देखिए नदी। अभी प्रभास बाबू हमें और नज़दीक ले जाकर धारा दिखाएंगे।
यहाँ आइए, यहाँ से दृश्य लीजिए। थोड़ा पत्थर है जी, मट्टी नहीं है।
अरे वाह, हर हर महादेव।
हर हर शंभो।
क्या दृश्य है, हाँ, क्या दृश्य है, क्या दृश्य है, क्या नज़ारा है। और इतना सुंदर मंदिर भाई। अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो Panvel से आ सकते हैं। ये इतना सीधा रास्ता है कि अगर आप सही से सही आपको पता हो तो आसानी से आ सकते हैं। और ख़ास करके बारिश के मौसम में तो आना ही चाहिए। हम लोग यहाँ आने का प्लान कर रहे थे, कल संडे था, हम आए रास्ते में, लेकिन आगे पुलिस खड़ी थी और वो हमें आने नहीं दे रही थी। रीज़न क्या था प्रभास बाबू बताएंगे आपको। क्या हुआ था प्रभास जी?
बोले क्या था, संडे का टाइम था, बहुत काफ़ी लोग जो घूमने के बहाने कुछ मौज मस्ती करने के लिए, ड्रिंक विंक करने के लिए ये वादियों में आना चाहता है। उससे कभी जान माल का नुकसान भी होता है, कई लोग नदी में बह भी जाते हैं।
बह जाते हैं।
इसी सुरक्षा को मद्देनज़र रखते हुए Maharashtra की पुलिस हमारी रक्षा करने के लिए वहाँ रोकते हैं, तो मत जाइए।
तो ध्यान रखिए कि ऐसे जगह पर अब मैंने आपको दिखाया वीडियो में, तो ये नहीं कि हाँ हम दारू का बोतल ले और चल जाए पिकनिक करने के लिए, नहीं, ये आनंद लेने के लिए आइए, एंजॉय करने के लिए आइए, प्रकृति का आनंद लेने के लिए आइए।
ऐसा सोच।
दारू उरू पीने के लिए या पिकनिक मनाने के लिए नहीं है। पिकनिक मनाने के लिए आप आ रहे हैं, कुछ खाने के लिए साथ में ले रहे हैं तो लीजिए, सॉफ्ट ड्रिंक ले रहे हैं लीजिए। लेकिन लोग क्या करते हैं गलती कि ऐसे खूबसूरत नज़ारे हैं, इतना शांत जगह है, ले आए दारू का बोतल, मिल गए चार यार और बैठकर फिर शुरू हो गया। तो वैसा काम नहीं करना चाहिए, इसका वास्तव में आनंद लीजिए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया रहेगा। अगर आप नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करिए, कमेंट करके अपने विचार बताइए। अगर कोई आना चाहते हैं और पूछना चाहते हैं कि कैसे पहुंचूं यहाँ पे, तो आप कमेंट करिए, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा कमेंट में। मैं आपको रास्ता बता दूंगा कि कैसे आना है, क्योंकि मैं लगभग इसी एरिया में रहता हूँ, यहाँ से 5 किलोमीटर दूर है Panvel के तरफ कोपरोली, तो मैं वहाँ रहता हूँ। तो किसी को भी आना हो तो आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको डायरेक्ट कर दूंगा, या मतलब जैसे भी होगा मैं आपको सही रास्ता बता दूंगा कैसे आना है। धन्यवाद, फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।